Hello guys, so I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको कितने रैंक पर सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको एक लाख रैंक तक भी सरकारी कॉलेज मिल सकता है। इसके बारे में मैं टोटली इस वीडियो के अंत तक डिस्कस करूंगा, तो प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहिए दोस्तों। और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आप लोगों के लिए ऐसे ही लगातार इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं और आपकी हम पूरी मदद करने का प्रयास कर रहे हैं। अगर आपको काउंसलिंग से संबंधित और भी कोई प्रॉब्लम्स हो रही हैं जिन्हें आप एकदम क्लियर करना चाहते हैं तो nine three six nine zero four one nine two zero, nine three six nine zero four one nine two zero आपके ही दोस्त का नंबर है, मेरा नंबर है दोस्तों। आपकी जितनी भी क्यूरीज होंगी हम उन्हें सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, जिन्हें जितना मुझे पता होगा हम आपकी पूरी मदद करने का प्रयास करेंगे। तो चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं, आपका कमेंट रिप्लाई करने के लिए तैयार नहीं है। तो दोस्तों आप लोगों के लिए मैं सदैव से आपके सब कुछ काम करने के लिए तत्पर हूँ। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों, और आप बात करते हैं कि आपको कितने रैंक पर सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको बता दें कि आपकी जो कॉल जो भी रैंक कार्ड आया है उस पर लिखा है क्वालिफाइड, मतलब रैंक की बात नहीं, मैं पहले ये बता दूं कि आपके स्कोर कार्ड पे अगर लिखा है क्वालिफाइड तो दोस्तों इस बार आपका government college में नाम भी रखा है। क्योंकि दोस्तों इस बार क्या हुआ है, जैसे कि मैं लगातार प्रीवियस वीडियो में बना बताता रहा हूं और बता भी रहा हूं कि जितने भी आवेदन हुए थे उसमें से सत्तर हज़ार के लगभग स्टूडेंट ने परीक्षा ही छोड़ दी, जिसमें से चौवन हज़ार स्टूडेंट डिसक्वालीफाई हो गए। और काउंसलिंग इतनी लेट हो रही है दोस्तों, इसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपने अलग-अलग कॉलेजों में अपना एडमिशन करा लिया है। तो लगभग बीस हज़ार के अप्रॉक्स स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना अलग-अलग जगहों पर एडमिशन करा लिया है। तो सत्तर प्लस पचपन और बीस, तो दोस्तों इस तरीके से लगभग डेढ़ लाख स्टूडेंट्स इस बार यूपी पॉलिटेक्निक से नदारद हैं। तो इस तरीके से इस बार जब पचास से साठ हज़ार स्टूडेंट्स की लड़ाई ही है और पचास से साठ हज़ार रैंक कट ऑफ जाता है दोस्तों, तो आप लोगों को hundred percent, hundred ten percent आप लोगों को एक टॉप government college में, एक बेहतरीन government college, जितने स्टूडेंट्स के अच्छे नंबर हैं उन्हें एक बेहतरीन कॉलेज में, टॉप government college में, जितने थोड़ा लो हैं उन्हें एक अच्छे सरकारी कॉलेज में दाखिला दिलाने का प्रयास किया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, किस तरीके से काउंसलिंग करानी है, क्या आपका प्रोसीजर होगा, उन सब के बारे में लगातार वीडियोस बनती रहेंगी, उसको आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। लेकिन एक बात अपने आप में ध्यान रख लेनी है दोस्तों कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आपके पच्चीस नंबर के ऊपर भी हैं तो आप समझ लीजिए दोस्तों इस बार आपको government college मिलना ही मिलना है। तो दोस्तों एक काम और करिएगा, अपने अगर एक पसंदीदा कॉलेज को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो मेरा कमेंट बॉक्स खाली है यूट्यूब का, और मैंने नंबर दिया आप लोगों का, उस पर आप अपना रैंक बताइए और आपको मैं एक अच्छा खासा कॉलेज सेलेक्ट करके बता दूंगा कि आपको किस कॉलेज में अपना एडमिशन लेना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, हम आपकी सारी मदद करने का प्रयास करेंगे। तो इस बार दोस्तों आपको ज़रूर ध्यान में रख लेना है कि आपका सरकारी कॉलेज में दाखिला फिक्स है। जो इस वीडियो को देख रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि मुझे इस बार काउंसलिंग नहीं करानी है, तो वो बहुत बड़े बेवकूफ़ता वाला काम करेंगे, क्योंकि इस बार जितना आसान है रैंक के हिसाब किताब से आपका कॉलेज मिलना, उतना फिर कभी आसान नहीं होगा। तो इस तरीके से इस बार काउंसलिंग में ज़रूर पार्टिसिपेट करें और एक, एक अच्छे सरकारी कॉलेज में एडमिशन लेने का पूरा प्रयास किया जाएगा, पूरा प्रयास किया जाएगा कि आपको एक अच्छा सरकारी कॉलेज मिल जाए। इसके अकॉर्डिंग आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ज़रूर कराना चाहिए, क्योंकि आपकी काउंसलिंग की रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो होती है वो मात्र तीन सौ रुपये है, इतना तो आप ही कर ही सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको जितने भी स्टूडेंट्स क्वालिफाइड हैं उन्हें ज़रूर से ज़रूर इस बार काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, जो आपका कट ऑफ जाएगा वो सब स्टूडेंट्स के लिए government college लेकर आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, लाख रैंक तक है फिर भी आपका एडमिशन एक government college में होगा, ये प्रॉमिस है दोस्तों। तो मिलते हैं एक ऐसी नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all.